हमें क्या काम, हमें तो कृष्ण प्यारा है। भाई तो भगवान की भक्ति में ही लगे रहते हैं, भगवान के भरोसे सारा छोड़ देते हैं। जैसे आज भी हिंदू समाज के लोग सारा काम ये चाहते हैं भाई जो काम कर दे सरकार कर दे, तुम्हें कुछ न करना पड़े। हिंदू राष्ट्र भी सरकार ही कर दे रहे, हिंदू राष्ट्र जब बन जाएगा बन जाएगा, हिंदुत्व का काम तो जनता को करना पड़ेगा। देश की रक्षा की देश की रक्षा की बातें तो जनता को करनी पड़ेगी, अपने आप कुछ नहीं करना, सारा काम ऐसे होते हैं कि भाई ये सरकार ही कर दे। तो इस तरह की बातें जो हो रही है ये हिंदुओं की अपनी सोच है, हिंदुओं की नम्रता है। लेकिन दूसरे लोग ये भी ना समझे, हिंदू बिल्कुल इतना केंचुआ भी नहीं है कि इसके ऊपर पैर रख करके दबा दे और ये ची भी ना कर पाए। ज्यादा देर ये हिंदू दबने वाला भी नहीं है। अब से दस वर्ष पहले का हिंदू आज वो हिंदू नहीं है। आज हर हिंदू के अंदर जागृति आ रही है, आज हर हिंदू का खून हिलोरे ले रहा है देश और धर्म की रक्षा के लिए। क्या भारत की संस्कृति की बात करना, धर्म की बातें करना, हिंदुत्व की बात करना अगर अपराध है तो ये अपराध तो होता रहेगा। ऐसे देशभक्त धर्म भक्त तो होते रहेंगे। और मैं धीरेन्द्र शास्त्री जी को धन्यवाद देता हूं, और बल्कि मैं तो अपने शब्दों में हिंदू धर्म का एक महान योद्धा कहता हूं। कथावाचक देखिए कितने हैं, सारे कथावाचक कथाओं के माध्यम से केवल अय्यासी की बातें तो बताते हैं, भगवान कृष्ण जी की बातें बताएंगे, वो रासलीला बताएंगे, लेकिन वे ये नहीं बताते उन्होंने अपने सुदर्शन चक्र से कितने राक्षसों का संहार किया, महाभारत के युद्ध को मोड़ करके रख दिया, ये सारी बातें नहीं बताएंगे, लेकिन वो बस रासलीला बताएंगे गोपियों के साथ में जो जैसे। तो इसका अर्थ ये है कि जब ये इस तरह की बातें करते हैं ये भी ऐसे ही होंगे। लेकिन ये कथावाचक हमें सबसे निराला एक दिखा है कि ये कथा से हट करके वो बातें करता है जिस बात, जिन बातों की आवश्यकता आज इस भारत को और हिंदू धर्म को है, हिंदू धर्म की रक्षा की और राष्ट्र की रक्षा की जो ये बातें कर रहा है, भाई ऐसे तो अगर ये सारे कथावाचक हमारे धर्माचार्य हमारे साधु संत अगर लग जाए तो वो दिन दूर नहीं है, ये ऋषियों का देश जो प्राचीनता में था वही बन करके रहेगा। लेकिन हमारे तो यहाँ ऐसे साधु संत हैं और ऐसे ये शंकराचार्य हैं। हमारे आद्य शंकराचार्य जी ने चार मठों की स्थापना इसलिए की थी कि धर्म के क्षेत्र में और राष्ट्र रक्षा के क्षेत्र में ये चारों मठ धर्म की और राष्ट्र की सेवा करें। लेकिन ये वहां बिल्कुल ऐसो आराम में बैठे रह जाते हैं और ऐसा ऐसो आराम है कि राजसी ठाट में रहते हैं। इनके मकान भी वातानुकूलित है और गाड़ियां भी वातानुकूलित है और भोजन भी सोने चांदी के बर्तनों में करते हैं। तुमने प्राचीन राजाओं में इनमें क्या अंतर हो गया? अब
महाराज जी एक शंकराचार्य तो कह रहे कि मैं तो धीरेन्द्र शास्त्री को तभी मानूंगा वो जोशी मठ की दरारें भर के दिखाए पहले।
अब ये सृष्टि का कार्य है, इस सृष्टि को मनुष्य कैसे कर देगा? ये शंकराचार्य जी जो बोल रहे हैं, ये इन्हें जोशी मठ के पहाड़ों में आई हुई, वहाँ मकानों में आई हुई दरारों की चिंता नहीं है। केवल चिंता इस बात की है कि तुम यहाँ बैठे हो, तुम्हें कोई पूछ नहीं रहा। और धीरेन्द्र शास्त्री का आज इतना प्रचार देश विदेश में हो गया, वो बर्दाश्त नहीं होगा, इसे उनके पेट में दर्द हो गया। तो ले
अच्छा ये जो ये जो सब तिल मिलाए हुए आपने कहा पेट में दर्द हो गया तो क्या कारण लग रहा है कि सबके सब धीरेन्द्र शास्त्री के पीछे पड़ गए ये दर्द क्यों हो रहा है?
इसलिए दर्द हो रहा है। देखिए, जो भी राष्ट्र की बातें करेगा, धर्म की रक्षा की बातें करेगा, समाज उससे जुड़ेगा तो है ही। अब आज ये बताइए, भगत सिंह को याद कर रहे हैं, लेकिन दूसरे भी तो लोग इस देश के अंदर थे। राजगुरु सुखदेव, चंद्रशेखर आजाद, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशनलाल ढींगरा, सुभाष चंद्र बोस, इनको क्यों याद करते हैं? क्योंकि उन्होंने देश की रक्षा के लिए अपने जीवन को लगा दिया, राष्ट्र की बलिवेदी पर अपने जीवन को लगा दिया। तो धीरेन्द्र शास्त्री जी जो ये कह रहे हैं कि मुझे मरने का कोई चिंता नहीं, डर नहीं है तो सबको मरना है, लेकिन मरूंगा तो राष्ट्र और धर्म की रक्षा के लिए, भारत की संस्कृति की रक्षा के लिए मरूंगा। तो ऐसे योद्धा के पीछे ए, समर्थन होना चाहिए था कुछ लोगों का, लेकिन वे लोग ए, समर्थन तो कर नहीं रहे, बल्कि वे विरोध में आ गए। लेकिन वो ध्यान रखे, उनका विरोध ज्यादा चलने वाला नहीं है। हर राष्ट्रवादी हिंदू उनके समर्थन में खड़ा हुआ है और मुझे ऐसा लगता है कि ये विरोध करने वाले या तो अपनी वाणी को बंद कर ले, और नहीं तो आज जो इसके समर्थन में खड़े हैं वही लोग कल इन बकवास करने वालों के विरोध में सड़कों पर आ जाएंगे, और वो चाहे शंकराचार्य हो या दूसरे हो।
हम्म, राष्ट्रीय मीडिया तो कहती है कि बाबा भड़काऊ है भड़काऊ बयान देते हैं कभी हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करते हैं कभी पठान का बायकॉट कराते हैं कभी कहते हैं कि हम तो टोपी वालों से भी जय श्री राम बुलवा लेंगे।
हाँ देखिए, यहां इस भारत की तो अलग ही विशेषता है। अगर यहां ये भारत न होता ना, यहां कोई और होते तो इस तरह की बातें न चलती। यहां पर जब यह कहा जाता है कि 2047 में हम इस देश पर कब्जा कर लेंगे तो कोई भड़काऊ नहीं है। और जब यह कहा जाता है ओवैसी के भाई के द्वारा कि एक बार 15 मिनट के लिए पुलिस हट जाए ना, इन हिंदुओं के तो कत्लेआम कर देंगे, तब भड़काऊ भाषण नहीं है। और जब इस तरह की और अन्य बातें हिंदुओं के खिलाफ, इस राष्ट्र के खिलाफ, हिंदू धर्म के खिलाफ कही जाती है, तब भड़काऊ भाषण नहीं है। और जहां यहां के हिंदुओं में एक जागृति आई, एक चेतना आई, और वो राष्ट्र की रक्षा के लिए, धर्म की रक्षा के लिए कुछ कह दें तो पर, फिर भड़काऊ भाषण है। यही बातें धीरेन्द्र शास्त्री जी के ऊपर भी लागू हो रही है। वो इस देश की रक्षा की बात कर रहे हैं, राष्ट्र की रक्षा की बात कर रहे हैं, आने वाली पीढ़ी को सुरक्षित भारत राष्ट्र और सुरक्षित हिंदू धर्म देना चाह रहे हैं तो वे भड़काऊ लग रहे हैं। अगर ये इस तरह की बातें, राष्ट्र रक्षा करना, धर्म की बातें करना भड़काऊ है, तो ये भड़काऊ तो धीरेन्द्र शास्त्री के द्वारा नहीं, ये तो Swami Yashveer Maharaj के मुखारविंद से भी निकलती रहेगी।
आप भी समर्थन करते हैं धीरेन्द्र शास्त्री का, क्योंकि आप भी 600 लोगों की शुद्धि करा चुके हैं। वही काम धीरेन्द्र शास्त्री जी कर रहे हैं, वो किसी को लालच नहीं दे रहे, किसी को बुला नहीं रहे कि मेरे पास आओ भाई।
देखिए, हम पूर्ण रूपेण श्री धीरेन्द्र शास्त्री जी का समर्थन करते हैं और जब भी उन पर कोच कोई आंच आएगी, उस आंच को मिटाने के लिए भी मैदान में आएंगे। और वो जो कार्य कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, जो एक धर्म का प्रचार करने वालों को करना चाहिए। और हम भी वही कार्य कर रहे हैं जो एक साधु को करना चाहिए। हम अपनी मर्यादाओं से नहीं गिरते, जो साधु की मर्यादा होती है उन मर्यादाओं में रहकर ही हम देश और धर्म की रक्षा की। ये 600 के लगभग हमने शुद्धि की है, अभी तो ये शुद्धि चलती रहेगी। अभी तक तो कई लाख मुसलमान हमारे संपर्क में आ चुके हैं, अब वो धीरे धीरे क्रम वाइज आते रहेंगे और यहाँ घर वापसी करते रहेंगे। हम किसी को हिंदू नहीं बनाता, किसी मुसलमान को, हम तो उनकी घर वापसी करते हैं जिनको लोगों ने बहकार करके, डरा करके या लालच दे करके हिंदुओं से दूसरे मत में बदल लिया था, उनको घर वापसी करा रहे हैं और वो घर वापसी के लिए यहाँ आते हैं।
अच्छा, अभी आपने देखा मंच से बाबा ने एक की वापसी कराई, जो लड़की सुल्ताना थी उसको हिंदू बनाया, तो अब मीडिया ये कहने लगी कि बाबा तो देखिए खुलेआम धर्मांतरण करा रहे हैं।
नहीं, धर्मांतरण नहीं कराए। मैंने भी उनका सुना है, उसने कहा है कि मैं तो स्वेच्छा से यहां आई हूं और मुझे हिंदू धर्म ही पसंद आया है। उसने, आपने भी सुना होगा और इस भारत की जनता ने भी सुना है और हमारे मुसलमान भाइयों ने भी सुना है। उसने कहा कि हम जिस इस्लाम में थे वहां हमें पसंद नहीं है, वहां तलाक भी एक बार तीन बार तलाक कह दो, तलाक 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 हो जाता है और हलाला जैसा एक वो पसंद नहीं आया। उसने सारे बातें बताई कि हमें वो पसंद नहीं आए, हमें तो अपने हिंदू धर्म की ही पूजा पत्ती में विश्वास है, यही हमें अच्छा लगता है, इसलिए मैं आज आकर के हिंदू धर्म को स्वीकार करती हूं। और धीरेन्द्र शास्त्री जी ने कहा कि देखिए हम तो आपको नहीं लेते, कहले आप ले, ले या न ले, लेकिन मैं आ गई हूं, मैं तो हिंदू धर्म में आ गई हूं। वो स्वेच्छा से आई है।
अच्छा महाराज जी, जब ऐसा मुद्दा आता है, आपने देखा हिंदू हो चाहे शंकराचार्य हो, वो भी दो गुट में बटे नजर आते हैं। जैसे आप समर्थन कर रहे हैं, कुछ लोग उनका विरोध कर रहे हैं, कुछ कह रहे हैं कि अंधविश्वास फैला रहे हैं। और सवाल ये बनता है कि जब ये शंकराचार्य है, ये इनको विरोध क्यों कर रहे हैं, जबकि ये घड़ी तो सबको साथ आना चाहिए था।
देखिए, ये साधुओं में बीमारी है और हिंदुओं में भी बीमारी है। केवल हिंदू धर्म के मानने वाले ही इतने अपने स्तर से गिरते हैं। ये स्वार्थ के वशीभूत है। हमारे शास्त्रों में आता है, स्वार्थी दोषम न पश्यति, कि स्वार्थी आदमी किसी भी कार्य को करने में अपना स्वार्थ देखता है, दोष नहीं देखता कि तू गलत काम कर रहा है। जितने भी ये चोरी करने वाले या दारू पीने वाले या कुछ और भी करने वाले जितने भी बुराइयाँ करते हैं, पता उनको भी है कि तुम इस बुरे काम को कर रहे हो, लेकिन उसमें उनका अपना स्वार्थ जुड़ा होता है, आमदनी जुड़ी होती है। तो ये इस तरह के जो विरोध कर रहे हैं भारत की संस्कृति को बचाने वालों का, इनका भी अपना स्वार्थ है। ये कहीं ना कहीं किसी राजनीतिक पार्टियों से जुड़े हुए हैं, ऐसी राजनीतिक पार्टियों से जो हिंदू विरोधी हो, भारत विरोधी भी हो, जिन्होंने इस देश के टुकड़े सन सैंतालीस में करवाए हो, ऐसी पार्टियों से ये जुड़े हुए हैं। यही यही इनके तो गुरु भी जुड़े हुए थे, उनके भी इतिहास ऐसे आते हैं। तो ऐसे लोगों से क्या कहना है, ऐसे लोगों से देश और धर्म की रक्षा नहीं होती। इतना है कि कुछ बाधा तो आती है, लेकिन जो बहादुर होते हैं ना, वो जैसे सड़कों पर ब्रेकर होते हैं, जिसकी मजबूत गाड़ी है ब्रेकर को तोड़ती हुई चली जाती है, तो ऐसे ही धर्म के रक्षक इन ब्रेकरों को, इन गलत विचारधारा के लोगों की विचारों को तोड़ते हुए आगे बढ़ जाएंगे और धर्म की रक्षा और राष्ट्र की रक्षा हो जाएगी।
कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जैसे आपने कहा कि ये जो है दूसरी पार्टी के लोग हैं, वहीं कुछ लोग ये कह रहे हैं कि भाई जो धीरेन्द्र शास्त्री है वो 2024 का माहौल तैयार कर रहे हैं बीजेपी के लिए, उनसे बयान दिलाए जा रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। कल को हमें भी कोई कहने लगे, औरों को भी कोई कहने लगे। असलियत तो भारत में ऐसा हो गया, जो भी धर्म की रक्षा करने की बात करेगा, हिंदुत्व की बात करेगा, उसे ये विपक्ष के लोग, विपक्ष की मीडिया वाले भाजपा से जोड़ देते हैं, जिससे कि ये बैठ जाए।
बीजेपी।
और फिर दूसरी बात यह है भाई, जो धर्म की बातें करेगा वो वो धर्म की बातें करने की विचारधारा चाहे वो किसी भी पार्टी को प्रभावित करे, हमें इस बात से क्या लेना। अब मान लिया हमने कोई बात कही धर्म की बातें और वो भाजपा पर लागू होकर के भाजपा को लाभ हो जाए तो कोई बात नहीं, तो दूसरों को विरोध हो रहा है तो वे भी हिंदुत्व की बातें करने लगो ना। भाई दूसरी पार्टी वाले जो ये कहते हैं कि ये तो भाजपा का समर्थन कर रहे हैं, हिंदुत्व की बातें करना, अगर हिंदुत्व की बाता बातें करने से भाजपा का समर्थन होता हो तो ये ऐसी मीडिया वाले और ऐसे विपक्ष के लोग वे भी हिंदुत्व की बातें करो, हिंदू धर्म की बातें करो, वे क्यों नहीं करते? उन्हें दूसरे लोगों से डर है, कभी उनकी वोट ना हो जाए, ये धर्म कहीं चला जाओ, ये हिंदू चाहे कल नहीं आज मर जाए, इन्हें इस बात की चिंता नहीं है, लेकिन इन्हें दूसरी वोटों की चिंता है, दूसरी वोटों के द्वारा भारत की कुर्सी प्राप्त करने की चिंता है। इन्हें देश और धर्म की चिंता नहीं, इन्हें अपनी कुर्सी की चिंता है। और इनकी कुर्सी जब तक चल रही है तब चल रही है, तो इतना पैसा कमा दिया, बाहरी बाहर भी इतना पैसा है कि जब देश से कोई ऐसी आपत्ति आती इनको दिखाई देगी, देश छोड़ जाएँगे या धर्म परिवर्तन कर लेंगे। इनका कोई दीन धर्म नहीं है, इनका धर्म तो केवल कुर्सी है और कुछ नहीं है।
महाराज जी आखिरी सवाल, जिस तरीके से धीरेन्द्र शास्त्री हर मुद्दे पे खुल के बोलते हैं, चाहे वो धर्म का मुद्दा हो या फिर श्रद्धा वाला मुद्दा हो, कुछ भी मुद्दा हो, अगर हमारे देश के अंदर जितने भी मठाधीश है, शंकराचार्य है, अगर वो हर मुद्दे पे खुल के बोलने लगे, फिर भी आपको लग, आपको नहीं लगता कि कोई हमारे धर्म का अपमान कर पाएगा इतनी आसानी से?
जब इस तरह के हमारे जो धर्म के ठेकेदार हैं, और धर्म के ठेकेदार मुख्यतः कौन है? चारों मठों के अध्यक्ष हैं। हमारे शंकरा आद्य शंकराचार्य जी ने चारों मठों की इसीलिए तो स्थापना की थी, लेकिन पता नहीं इनके वहाँ बैठ करके क्या तो इनके संस्कार बदल गए, जबकि साधुता का इनका जीवन नहीं। अगर साधुता का इनका जीवन होता ना तो आज ये शांत न बैठे, आज तो ये आयसो आराम के साथ में बैठे हैं। और नहीं तो साधु तो वो है जो साधना करता है, साधना करने वाले को ही तो साधु कहते हैं। अब साधना कहाँ हो रही है वहां जो इस तरह का जैसा खाए अन्न वैसा हो जाए मन, तो ऐसा ही इनकी विचारधारा हो रही है। लेकिन अगर ये साधु समाज खड़ा हो जाए, बुद्धिजीवी खड़ा हो जाए, तो यहाँ जो दूसरी संस्कृति बोल रही है ना इस देश के अंदर, यहाँ पर केवल एक संस्कृति, वो वेदों की संस्कृति, वो ऋषियों की संस्कृति ही बोलेगी, कोई और संस्कृति इस देश के अंदर नहीं बोलेगी, वो सारी ही समाप्त हो जाएगी। उस संस्कृति के मानने वाले भी बड़े ही जोर से मुट्ठी बंद करके कहेंगे जय श्री राम।
आप भी वही बात कह रहे कि जय श्री राम।
नहीं क्या हो कि देखो सत्यमेव जयते, हमेशा सत्य की विजय, विजय होती है और साधु को हमेशा सत्य ही बोलना चाहिए।